राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय एक Arjun Vishad Yogo का श्लोक छियालीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण, यदि, य में अ मिक्स करेंगे, यदि मा म, म पूरा है, म में अ मिक्स करना है, मा म प्र, प्र का अर्थ हुआ प आधा और र पूरा, पी आर ए प्र, ती की मात्रा बड़ी तो लंबा खींचना है, प्रतीकार, र में भी अ मिक्स किया है, प्रतीकार। पहला चरण रिपीट करते हैं, यदि माम प्रतीकार। दूसरा चरण, म, म में अ मिक्स करना, म, श पूरे के साथ आधा स, शस्त्र, पूरा शब्द होने के बाद त्र पे अनुस्वार आधा म, म शस्त्रम। फिर वापस श के साथ आधा स, शस्त्र, शस्त्र, त्र में अ मिक्स किया यहाँ पे, पा, फिर न और य दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करना है। कैसे? पाणय, य में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ना है ह, पाणयः। दूसरा चरण रिपीट, म शस्त्रम शस्त्रपाणयः। पहला और दूसरा चरण साथ में, यदि माम प्रतीकार मशस्त्रम शस्त्रपाणयः। तीसरा चरण, धा, त के ऊपर जो मात्रा है उसका मतलब हुआ आधा र, उसको धा के साथ करेंगे धार, त में अ मिक्स करेंगे धार त, रा के साथ आधा श षटकोण वाला राष्ट्रा, ट्रा का अर्थ हुआ ट आधा और र पूरे पर आ की मात्रा, राष्ट्रा। र में अ मिक्स करेंगे रणे, ह के साथ आधा न हन, यू के साथ आधा स युस, हन युस। तीसरा चरण रिपीट, धार्त राष्ट्रा रणे हन युस। चौथा चरण, त के साथ आधा न तन, मे के साथ आधा क मेक, तन मेक। फिर श पे ए की मात्रा शे, म में अ मिक्स करेंगे क्षेम, त र, त में भी अ मिक्स किया, पूरा शब्द होने के बाद र पे अनुस्वार है उसको बोलेंगे आधा म, तन्मे क्षेम तरम। आगे भ में अ मिक्स करेंगे भ, वे के साथ आधा त वेत। चौथा चरण रिपीट, तन्मे क्षेम तरम भवेत। अक्षर कब पूरा है कब आधा है उसका ध्यान रखना है। तीसरा और चौथा चरण साथ में, धार्तराष्ट्र रणे रणे हन्युस तन्मे क्षेमतरम भवेत। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, यदि माम प्रतीकार मशस्त्रं शस्त्रपाणयः धार्तराष्ट्रा रणे हन्युस्तन्मे क्षेमतरं भवेत्। एक बार फिर से, यदि माम प्रतीकार मशस्त्रं शस्त्रपाणयः धार्तराष्ट्रा रणे हन्युस्तन्मे क्षेमतरं भवेत्। श्लोक का अर्थ देखते हैं। इससे पिछले श्लोकों में हम सुन रहे हैं कि अर्जुन भगवान श्री कृष्ण से युद्ध न करने के अलग अलग कारण प्रस्तुत करते हुए कह रहे हैं कि युद्ध में मैं अपने परिवार के लोगों को मारना नहीं चाहता, क्योंकि जो अपने परिवार के लोगों को मारेगा उसको पाप लगता है, ऐसा हमने अपने पूर्वजों से सुना है। तो मैं अपने मित्रों के साथ द्रोह नहीं कर सकता, अपने परिवार के लोगों को मारकर दोष अर्जित नहीं कर सकता हूँ। केवल किसके लिए? केवल इस राज्य और सुख के लोभ के लिए मैं अपने परिवार के लोगों को मार दूं, ऐसा मुझे सही नहीं लगता है। इसी के लिए पिछले श्लोक में भी अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि बड़े आश्चर्य की और दुख की बात है जो मैं राज्य और सुख के भोग के लिए अपने परिवार के लोगों से लड़ने के लिए यहाँ आकर खड़ा हो गया हूँ। अब आज जो आश्चर्य और दुख में डूबे हुए अर्जुन हैं, वो भगवान श्री कृष्ण को जितनी दलीलें दी युद्ध ना करने की, उसका अंतिम निर्णय आज के श्लोक के माध्यम से बता रहे हैं। यदि यदि यानी अगर, माम प्रतीकार, देखिए यहाँ पर कैसे शब्द बनेगा, माम, म पूरा जो है उसका आधा म माँ के साथ लेंगे, मतलब माम, माम यानी मुझे, म में जो अपन ने अ मिक्स किया था उससे बन जाएगा अप्रतीकार, और म शस्त्रम का जो म है उसका आधा म अप्रतीकार के साथ जोड़ेंगे तो क्या बना, अप्रतीकारम, यानी सामना न करने वाले। म में अ मिक्स किया था तो उससे बन गया था अशस्त्रम, यानी जो शस्त्र से रहित है। शस्त्र पाणयः, पाणय यानी होता है पाणी यानी हाथ, तो हाथों में अस्त्र शस्त्र लिए हुए। धार्तराष्ट्रा यानी धृतराष्ट्र के जो पक्षपाती लोग हैं, मतलब धृतराष्ट्र का साथ देने वाले लोग हैं। रणे यानी युद्ध में, हन्युस आधा स हन्यु के बाद का विसर्ग हटने पर आया तो हन्युहु यानी मार भी दे। तन्मे, तन्मे से दो शब्द बनेंगे, तत् धन में, तत् यानी वह, में यानी मेरे लिए, क्षेमतरम यानी हितकारक, बड़ा ही हितकारक भवेत यानी होगा। अर्थ निकला पूरा, अगर हाथों में अस्त्र शस्त्र लिए धृतराष्ट्र के पक्षपाती लोग युद्ध भूमि में सामना न करने वाले शस्त्र रहित मुझको मार भी दे तो वह मेरे लिए बड़ा हितकारक होगा। तो अर्जुन ने अंतिम युक्ति के रूप में भगवान श्री कृष्ण से क्या कहना चाहा है कि मैं तो अपने परिवार के लोगों को मारना नहीं चाहता, इसलिए मैं तो युद्ध नहीं करूंगा, लेकिन युद्ध भूमि में सामना न करने के कारण जब मैं शस्त्र से रहित हो जाऊंगा और धृतराष्ट्र के पक्ष लेने वाले लोग अगर मुझे मारना चाहेंगे तो मेरे लिए तो वह भी हित करने वाला ही होगा। इस तरह से अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से पूर्णतया ये बोल दिया कि मैं युद्ध नहीं करूँगा। अब अगर हम अपने संसारी लोगों की बात करें तो हम लोग भी ऐसा ही सोचते हैं कि अपने परिवार के लोगों को मारकर सुख और लाभ नहीं कमाया जा सकता, इसलिए हमें अर्जुन की बात सही लगेगी। लेकिन जब हम अध्याय दो से सुनेंगे कि भगवान किस तरह से अर्जुन के इस जो अर्जुन ने फैसला लिया है, ये फैसला कैसे गलत है, उसको भगवान श्री कृष्ण अध्याय दो से बताना शुरू करेंगे। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।